आप सभी को डॉक्टर रजनी रमन जा साह आचारी संस्कृत विभाग राजकी महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्याले विकानेर का प्रणाम स्विकार हो हमने किरातार जुनियम के पच्चीस श्लोकों का परैन किया जिसमें पच्चीस श्लोक में वह कहता है वने चर्जो गुप्तचर बन कर गया था दुरियोधन के राज्य का पता लगाने के लिए वह युदिष्ठिर को कहता है कि जो वह दुरियोधन है वह आपके प्रतिछल करना चाहता है इसलिए आप उसका प्रतिकार करने के लिए सन्नद होईए हम तो जो हमें सूचना मिलती है वह ला सकते हैं वह समाचार देने तब का ही हमारा अधिकार है हमारा काम है तो इस तरह से वह अपनी बात रखके चुप हो जाता है वह ही आगे कहते हैं इती रहित्वा गिरिमात सत्क्रिये गतेथ पत्यो वन सन्निवासिनाम प्रविष्य क्रिष्णा सदनम मही भुजा तदाच चक्षे नुज सन्निधव वचह क्या हुआ कि इती गिरम इरहित्वा गते आत्व सत्क्रिये वन सन्निवासिनाम पत्योव महिभुजा कृष्णा सदनम प्रविष्य अनुज सन्निधो तत वचह आचचक्षे क्या कहा कि जब पहले की बात कहने के बाद जब उसने अपनी बात पूरी कर दी अथ इतिगिरम इर इत्वा जब उसने अपनी बात पूरी कर दी और आत्त सत्क्रिये और का जो स्वामी था वह वनेचर वह गते उस वह जब चला गया तो महिभुजा राजा यानि युधिश्टिर के द्वारा कृष्णा सदनम प्रविष्य कृष्णा किसको कहते हैं द्रोपदी को द्रोपदी के कक्षमे प्रवेश्किया उसनों ने युधिश्टिर ने और अन जो सन्निदो अपने भाईयों के साथ ततवचा आचचक्षे उस वचन को उस वानी को कहा क्या हुआ कि जब वह वनेचर अपनी बात पूरी करके चला गया युधिश्टिर ने उसका अच्छा खासा सतकार किया यानि पुरसकार दिया उसको और जब वह चला गया तो युध क्रिश्णा के सदन में द्रोपदी के कक्ष में वनवास में बना रखा होगा कक्ष उन्होंने तो और वहां गए तो वहां अपने भाईयों को भी उन्होंने देखा सभी भाई बैठेते वहां या सभी भाईयों को बुला लिया तो उन अपने भाईयों के समक्ष और क्रिश निशम्या सिद्धं दुखताम अपाकृति रतस ततस्त्या थिनियन्तु मक्षमा निपस्च मन्यु व्यवसाय दीपिनी डुदा जाहार दुपदात्मज आगिरह अब क्या हुआ कि जब ततह तब दुरुपदात्मजा दुरुपद की पुत्री यानि दुरुपदी यानि कृष्णा दिशताम सिद्धिम निशम्य अपने शत्रु की उन्नती को सुनकर और ततस्त्याह अपाकृती है विनियन्तुम और उससे जो उसके अंदर ख्षोभ उत्पन्न हुआ अपाकृती है वह उसक्षोभ को क्या किया विनियन्तुमक्षमा उसको रोकने में वह समर्थ नहीं हो पाई और न्रिपस्य राजा युदिष्ठिर के मन्यु व्यवसाय दीपिनी क्रोध को मन्यु व्यवसाय मतलब क्रोध और व्यवसाय और उद्योग को एक तो वो क्रोध करें दूसरा उस दुर्योधन को परास्त करने के उपाय करें क्रोध और उद्योग मन्यु व्यवसाय दीपिनी बढ़ाने वाली गिरह वाणी को उदाजहार बोली। क्या हुआ कि शत्रू की उन्नती को सुन कर चित्त के ख्षोब को छिपा नहीं सकती जो ऐसी वह द्रोपदी। उसने अपने पती के युदिष्ठिर के क्रोध को और व्यवसाय को यानि उद्योग को क्रोध भी बढ़े और व्यवसाय भी बढ़े व्यवसाय मतलब उद्योग भी बढ़े। क्रोध और व्यवसाय को बढ़ाने वाली गिरह वानि को उदाजहार बोली। तो यानि अब वो ऐसा बोलने वाली है जिससे युदिष्ठिर का क्रोध भी बढ़े और युदिष्ठिर उस दुर्योधन को परास्त करने का उपाय भी करे। एसी बढ़ानि वह बोलने वाली है तो क्या कहती है तो कहते है भवाद्र शेशु प्रमदाज अनोधितम भवत्य अधिक्षेप इवानु शासनम तथापि वक्तुम व्यवसाय यंति माम निरस्ट नारी समया दुराधया है पहले इसका अन्वय देखते हैं यद्यपि भव भवाद्र शेशु प्रमदाज अनोधितम अनुशासनम अधिक्षेप इवा भवत्य तथापि निरस्ट नारी समया है दुराधया माम वक्तुम व्यवसाय यंति कहती है कि यद्यपि आप लोगों के जैसे महानुभाव भवाद्र शेशु प्रमदाज अनोधितम श्त्री जनों की कही हुई बातें अनुशासनम अधिक्षेप इवा भवती कैसी होती है तो अधिक्षेप इवा अपमान के समान होती है तथा पी तो भी निरस्ट नारी समया हादुराधया मेरे जो चित का दर्द है मेरे जो हिदय का दर्द है उसने निरस्ट नारी समया इस त्रियो चित जो मेरा शील है जो मेरी मर्यादा है उसको दूर कर दिया है हटा दिया है यानि मैं मर्यादा भूल गई हूँ अब और माम ऐसा वह जो वो जो मर्यादा से हीनता है वो शर्ट जो हट गई है वही मुझे बोलने के लिए व्यवसायनती प्रेरित कर रही है क्या कहा कि मैं जो कहने वाली हूँ तो आप जैसे जो बुद्धिमान लोग है प्रज्यावान लोग है दिधिश्ठिर आप जैसों के लिए कोई स्त्री अनुशासन करे यह तरह से अपमान है आपका किन्तु अब जो परिस्थितियां है उसमें जो मेरे चित का क्षोब है उसने मर्यादा को स्त्रियों चित मर्यादा को खतम कर दिया है और वही क्षोब जो है दुराधया माम मुझको वक्तुम बोलने के लिए व्यवसाय यन्ती प्रेरित कर रहा है यह द्रवपदी कहती है युदिश्ठिर को अब आगे क्या कहती है यह कहती है अखंडम आखंडल तुल्य धामभी श्चिरम धृता भूपति भी स्ववन्षजय च्वयात्म हस्तेन मही मदच्चुता मतंग जेन श्रगिवाप वर्जिता क्या हुआ कि आखंडल तुल्य धामभी जो आखंडल कहते हैं इंद्र को तो इंद्र के समान प्रभावशाली आखंडल तुल्य इंद्र के समान धामभी प्रभावशाली स्ववन्षजय आपके वन्ष में जो उत्पन भूपति भी राजाओं ने चिरम लंबे समय तक अखंडम धृता महिम अखंड रूप से मही को धर्ती को धारन किया था राज्य का संचालन किया था उसको आपने त्वया आत्महस्तेन अपवर्जिता अपने हाथ से त्याग दिया कैसे जैसे मदचुता मतंगजे जैसे मद को बहाने वाला मतंगज हाथी मद को बहाने वाला हाथी कुन होता है आप लोगों को साइद पता नहों हाथी देखा होगा आपने हाथी के नर हाथी के कान के नीचे से जल बहता है यहां से कान के नीचे से उसको मद बोलते हैं विशेश करके जो खामा सक्त हाथी होता है उसके कान के नीचे से जल बहता है तो उस जल को बहाने वाले वो क्या करता है? वो बहुत करोधी हो जाता है और वेगवान हो जाता है और उनमत हो जाता है तो उसके गले में जो माला पहनाई जाती है उसको तोड़कर फेग देता है तो यहां यही बात कह रहे हैं कि जिस प्रकार से मद को बहाने वाला हाथी मतंगज अपने गले में पहनाई हुई माला को तोड़ कर फेक देता है उसी तरह से आपने अपने पूर्वजों के द्वारा पूर्वजों के प्रभाव प्रभावशाली पूर्वजों के द्वारा लंबे समय से अखंड रूप से पाली गई पृत्वी को यानि राज्य को अपने हाथ से त्याग दिया आपके पूर्वजों ने बड़ी अखंडरूप से इस्पृत्वी का पालन किया था लेकिन आपने अपने हाथ से उसका त्याग कर दिया त्याग कैसे किया जैसे कोई हाथी अपने मस्त हाथी जो है अपने गले में पड़ी हुई माला को तोड़कर फेक देता है पिर आगे कहते हैं ब्रजन्ति ते मूद धियह पराभवं भवन्ति माया विशुये न माईनह प्रवश्य ही ग्नंति सठा ससाविधा न समवृतांगान निशिता इवेशवाहा इसका अन्वै इस प्रकार होगा ये माया विशु माय नहन भवन्ति ते मूढदिय पराभवं ब्रजन्ति जो मायावियों के प्रती मायावी नहीं होते जो जूट बोलने के प्रवालों के छल करने वालों के प्रती छली नहीं होते जो कपट करने वालों के पृती कपटी नहीं होते ते मूढदिया पराभवं ब्रजंती वे मूर्ख बुद्धी वाले पराजय को प्राप्त होते हैं आपके साथ दुर्योधन ने छल किया तो आपने भी दुर्योधन के साथ छल करना चाहिए जो छल करने वालों के साथ छल नहीं करते हैं ते मूर्ख जो होते हैं तथाविधान उस तरह के लोगों को जो मायावियों के साथ माया नहीं करते हैं छल छलियों के साथ छल नहीं करते हैं उनके हिर्दय में प्रवेश करके उनको गहरी चोट पहुचाते हैं जैसे की नुकीले तीर निशिताह इश्वह जो नुकीले तीर होते हैं असंवरितांगान बिना ढखे हुए शरीर वाले के शरीर में प्रवेश करके उसको चोट पहु करने वाले के साथ छल नहीं करता वह पराभव को प्राप्त होता है मुर्ख बुद्धी है वह पराभव को प्राप्त होता है जिस प्रकार से नुकीले तीर खाली वालों के शरीर में प्रवेश करके उनको मार देते हैं चोट पहुचाते हैं और मार देते हैं उसी प्रकार से ऐसे लोग जो शठ हैं, जो छली हैं, वे जो छल नहीं करने वाले हैं, उनके शरीर में प्रवेश करके उनको मार देते हैं, उनके भीतर प्रवेश करकर उनको मार देते हैं, ऐसा द्रोपदी कह रही है किसको? युदिष्ठिर को. आगे कहती हैं साधन है आपके जितने सहायक हैं वे सब हिर्दय से प्रेम करने वाले हैं आपको और आप स्वयम महान वन्ष की मर्यादा रखते हैं फिर भी आपके जैसा दूसरा राजा इस संसार में कौन होगा जो आपके गुणों से अनुराग करने वाली कुली ना मन को मोहने वाली एवं अपनी स्त्री के समान वन्ष पर अप्रा से ठहरी हुई राज लक्षमी को त्याग दे फिर से देखते हैं अनुरक्त साधनह आपके सहायक हैं वे आप पर अनुरक्त हैं और कुलाभी मानी वे अनुरक्त हैं का मतलब आप आप से हिरदय से प्रेम करते हैं और आप कुलाभी मानी हैं आप अपने महान वन्ष की मर्यादा को बहुत आदर से याद करते हैं अभिमा करते हूं उस पर और आप नराधिपा राजा भी हैं तो नराधिपा तवदन्य हक आपके अलावा और कौन ऐसा राजा है कि जिसके सारे साधन उस पर अनुरक्त हैं साधन में यहां मनुष्य भी होगा दूसरी दूसरी वस्तुवें भी होंगे वे कौन है ऐसा दूसरा राजा जो सभी सहायकों के अनुरक्त होते हुए भी अपने कुल पर गर्व करते हुए भी क्या करे कि गुणा अनुरक्ता आपके गुणाँ पर अनुरक्त हुई कुल जाम उच्च कुल में उत्पन हुई मनुरमाम अत्यंत सुन्दर आत्मवदुम और अपनी पत्नी के समान श्रियम राजय लक्ष्मी को परह अपहारैत दूसरों के द्वारा अपहरण करवा दे यानि जो राजय लक्ष्मी आपको प्राप्त ठी वा आपके गुणाँ पर अनुरक्त ठी यानि युदिष्टिर राजा तो अच्छे थे ही बहुत जनता की आवाज को सुनने वाले राजा थे युदिष्टिर और जनता के कुशलक्षेम के लिए लगातार पिरत्न करने वाले राजा थे तो गुणानु रखताम आपके गुणों पर अनुरखती वा राज लक्षमी और कुलजाम, कुलजाम मतलब कुलीना थी, वो ऐसा भी नहीं था कि अचानक ही मतलब किसी गलत सलत साधन से प्राप्त हो गई हो, तो इसलिए वो अकुलीन नहो के कुलीन थी, कौन राज्य लक्षमी आपकी, राज्य जो आपका था, और मनोरमाम, अत्यंत ही सुन्दर थी वो मतलब बस, युदिश्टिर का राज्य बहुत अच्छा था ही, तो मनोरमाम थी वो, और आत्म वधूम, जैसे कोई पत्नी, आत्म वधूम, जैसे अपनी पत्नी जितना प्रेम करती है, उतना ही प्रेम करने वाली थी वो आपको, ऐसी राज्य लक्षमी को आपने दूसरों क द्वारा अपहरण करवा दिया, यानि जुए में हार गए थे, युदिश्टिर, तो दूसरों के द्वारा उस राज्य लक्षमी को का आपने अपहरण करवा दिया, ऐसा वह राजा आपके अतरिक्त कौन हो सकता है, यानि एक प्रकार से ताना मारती है वह द्रोपदी किसक युदिश्टिर को कि आपके अलावा इसा राजा और कौन होगा जो अपनी ही राजी लक्षमी को दूसरों के हाथों से अपहरण करवा दे, इस प्रकार हमने छह शलोकों का पारण किया, शेश शलोकों का पारण हम आगे करें